नमस्कार दोस्तों, Nikhil Kamath जी को आना पड़ा Real Estate में, दोबारा नहीं पहली बार। तो ये एक, एक विक्ट्री टाइप है because मेरे को बहुत लोगों ने भेजा एंड बोला वो गुरुजी finally he is also bought. तो मैं इस पर एक अच्छा क्लैरिटी देना चाह रहा हूँ एंड बताना चाह रहा हूँ। मेरा पिछला वीडियो भी डला था, मैंने अक्षत जी का डाला था। एम ज़्यादा ट्रोल करने का नहीं होता, क्लैरिटी देने का ही होता है। बट ठीक है, जिसमें बताने में देखो पॉलिटिशियन भी कुछ तो बोलते ही हैं एक दूसरे के अगेंस्ट। तो एक आपकी जो है बिलीफ सिस्टम कह लो या सोच या फाइंडिंग, उस चीज़ को आप पब्लिक के पास लाते हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं ये बताना चाहता हूँ कि अगर आप आम जनता है तो इन अमीरों को, जो इतने अमीर हैं, इनकी इन चीज़ों को मत फॉलो करो। Nikhil Kamath जी को फॉलो करने की ज़रूरत इसलिए नहीं क्योंकि वो इतने अमीर हैं, वो कभी भी घर खरीद सकते थे। उनको फॉलो करने वाले पिछले पाँच छः साल से जो इतने जूसी वैल्यूएशंस पे थी Real Estate 2019, 20, 21, 22 में, वो मिस आउट कर गए हैं। अब क्या Nikhil Kamath जी आके उनके लिए सॉरी बोलेंगे? नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। उनका एक जो वायरल पॉडकास्ट चल रहा है और उसके क्लिप्स चल रही हैं, पॉडकास्ट तो बड़ा है, मैंने पूरा पॉडकास्ट देखा because Real Estate पे था एंड Real Estate के जो बड़े प्लेयर्स हैं बैंगलोर के वो थे। And it was, I say Nikhil Kamath ji ने जो सवाल पूछे, I will say they were very good. The answers were also decent, but दो जगह जहां वो आंसर देने वाले भी फॉल्टर करे, वो सवाल मैं आंसर करूंगा। तो Nikhil Kamath जी का सवाल बताऊंगा आप लोगों को क्या पूछा, और जो उतना ठीक से रिप्लाई नहीं कर पाए, कौन जो खुद Real Estate बना के बेचते हैं, जो बहुत बड़े बड़े बिल्डर्स हैं, खुद बेचते हैं, वो आंसर नहीं कर पाए, पर मैं आंसर करूंगा, ठीक है। तो वो इंटरेस्टिंग रहेगा। उससे पहले ये चीज़ को हम क्लियर कट समझ लेते हैं कि Nikhil Kamath जी हों, अक्षत श्रीवास्तव जी हों, कोई भी इस तरह के बड़े हों, अब सिर्फ एक बच गए हैं मेरे जो उसमें, सिर्फ एक बच गए, ठीक है। अक्षत श्रीवास्तव जी चले गए दुबई, ठीक है, जो मैंने प्रेडिक्ट किया था दो साल पहले कि वो जाएंगे, गोवा जाएंगे, छोड़ेंगे। Nikhil Kamath जी ने घर खरीद लिया, दो हो गए, बस एक तीसरी चीज़ बच गई है, आचार्य प्रशांत जी की शादी, ठीक है। वो जिस दिन हो गई तो अब उनके सब्सक्राइबर्स जो हैं तो उनको कैसा लगेगा, क्योंकि वो तो आके किसी दिन भी कभी भी बोल सकते हैं, because आचार्य प्रशांत जी एक बहुत ही मैग्नेटिक पर्सनालिटी हैं, संस्था चलाते हैं, पैसे वैसे का जुगाड़ मतलब अच्छा ही होगा, मतलब गरीबी तो नहीं है बिल्कुल भी, तो कभी भी कोई महिला आके शादी कर सकती है उनसे। लेकिन जो बुद्धि विवेक चेतना जगाने में चले गए और अब उनकी शादी नहीं होगी, वो क्या करेंगे? गुरुजी ने शादी कर ली, आचार्य जी ने, आचार्य जी तो बोल देंगे आके कि मुझे अब वो मिल गई जो मुझे ऊपर ले ले जाएगी, मेरी चेतना को ऊपर ले जाएगी, ऐसे ले जाएगी। फिर आप रह गए, फिर आप ढूंढ रहे हो मेरी कहाँ, तो आप इनको क्यों फॉलो करते हो जब ये ये चीज़ें चेंज कभी भी हो सकती हैं। हो सकता है आचार्य जी कभी शादी ना करें, ये भी हो सकता है। कोई एम मेरे को किसी को पुट डाउन करने का नहीं है, एम ये है कि भाई फॉलो करने के लिए प्रैक्टिकलिटी रखो, तुम वो नहीं हो।
एंड सबसे पहले क्या है, जैसे मैं मेरे को अगर जैसे फॉलो अगर करने को मैं कुछ सुनने को बोलता हूँ तो मैं ये नहीं बताता मैं कौन हूँ, मैं तो कहता हूँ मैं तो दुहा हूँ, मैं हूँ डॉन, डॉन का गाना गाता हूँ मैं, तो मुझे क्यों फॉलो कर रहे हो? कभी फालतू का बताने की क्या ज़रूरत है। मैं कुछ सर्विसेज हैं, कुछ ज्ञान है, कुछ फ्री है, कुछ पेड है, बाहर का सुना देखा अच्छा लगा मज़ा लगा, bye bye tata. Don't follow these people blindly because you will get into lot of, uh, problems, because इनका तो कुछ नहीं जाएगा जी, ये तो इस स्टेज पे पहुंच चुके हैं। Nikhil Kamath जी तो आधा टाउनशिप खरीद ले कहीं पे, वो तो बिलीनियर वाले सेगमेंट में आते हैं, ज़ेरोधा के मालिक हैं, काफ़ी नेटवर्थ है उनका। कभी भी शादी कर लें, शादी के अगेंस्ट भी बोलते हैं वो कि नहीं शादी मैं नहीं कर रहा, बच्चे बच्चे बच्चे, I not have kids. उस पर मैंने वीडियो बनाया था, काफ़ी हिट हुआ था कि because even if he wants to have kid at 65 years of age, he will be able to have, Baba, you will not be able to do, क्योंकि वो तो डिजायरेबिलिटी एंड पैसे के क्वेश्चन में आ गए। अमीर आदमी तो कुछ भी कर सकता है, कभी भी कुछ कर सकता है। आप middle class, lower middle class, गरीब लोग आप नहीं कर सकते, आपकी विंडोज़ हैं जी, आपका क्वेश्चन पेपर ले लिया जाता है। अमीर आदमी का क्वेश्चन पेपर वो डिसाइड करता है कब लिखना है, कितना लिखना है, क्या खोल के लिखना है, कैसे करना है, उनका पेपर नहीं छीना जाता। अदरवाइज वो मिडिल क्लास का तो जैसे एग्जाम देखते थे ना, पेपर जब देते हैं तो टीचर पेंस डाउन तीन घंटे में ऐसे ले लेगा। आपकी लाइफ ये है। तो Real Estate उनने भी ले ली है, आप लोगों को भी लेनी चाहिए। उनने एक सवाल पूछा था इन लोगों से कि Real Estate में ही सेड कि 30-40 साल पहले बच्चे पैदा होते थे 4-5 पर महिला, एंड वो रिड्यूस होकर 2.1 हो गया है। फर्टिलिटी रेट के बारे में बात कर रहे थे, तो आगे बड़े शहरों में फर्टिलिटी रेट और कम हो रहे हैं। तो he said कि फिर ये तो Real Estate की रिक्वायरमेंट do you think रहेगी? तो आंसर करने वाले बोल रहे थे कि नहीं, 5 ईयर्स 10 ईयर्स रहेगी, डेकेडल रहेगी। Then he said 50 साल बाद रहेगी, 50 साल तक, क्योंकि इंडिया में तो पॉपुलेशन डिग्रोथ हो जाएगी। The fact is कि जो ब्रोकरेज का ये बिजनेस रन करते हैं, ये तो 2 साल में चेंज हो सकता है, 2 मिनट में चेंज हो सकता है, रेगुलेटरी कुछ भी ला सकता है, नहीं हिमसेल्फ हैज सेड that, and ये अपने में स्ट्रेस है। But isn't he doing that business as such, whatever he wants a banking licence also, but वो नहीं मिल रहा क्योंकि एवरीबडी वांट्स टू डाइवर्सिफाई। वो Real Estate में क्यों लोग जाते हैं ये सारे स्टार्टअप वाले और शेयर मार्केट वाले? ये दिल्ली में बिकती हैं सौ सौ डेढ़ सौ दो सौ तीन सौ करोड़ के घर मिलते हैं, मुंबई में फ्लैट बिकते हैं सौ डेढ़ सौ करोड़ के। कौन ये सब ले, लोग ही तो लेते हैं। ये क्यों नहीं अपने सारे, सारे शेयर्स में रहते? क्योंकि शेयर्स में तो ऑलरेडी हैं। तो वो सवाल जो था, उनने फिर अर्बनाइजेशन की बात करी कि अर्बनाइजेशन अभी 33% कुछ है, आगे it will increase to 60% in coming times, तो बहुत लोग शहर में आएंगे। <coughs> What was point was missed out, and वो मेरे को बहुत बड़ा ट्रेंड दिख रहा है, एंड आप लोगों को बताना है कि ये ट्रेंड दिख रहा है नहीं दिख रहा। जो बैंगलोर, पुणे, गुड़गांव, नोएडा, हैदराबाद, मुंबई, कोचीन, चेन्नई, जो टॉप सात शहर हैं, दिल्ली इंक्लूडेड, ठीक है, इंडिया के टॉप सेवन शहरों में Real Estate की रिक्वायरमेंट को बाहर ले जाएगा। वो अर्बनाइजेशन तो होगा ही कि भी लोग आएंगे नौकरी करने के लिए आ रहे हैं, बट then he saying कि बच्चे पैदा नहीं हो रहे, वो भी एक सच सत्य है कि अगर इंडिया की एवरेज 2.1 आ गई है तो शायद बड़े शहरों में बच्चे पैदा करने की एवरेज और कम आ गई है। यहाँ के अगर हम नॉर्मली देखते हैं तो बच्चे कम पैदा ही हो रहे हैं, एक एक ही कर रहे हैं। पर जो चीज़ मिस आउट करी और आंसर के लिए केटर करना है और जिस पे अभी डेटा और शोध उतना हुआ नहीं है, मैं कर रहा हूँ एंड मुझे वो बहुत ज़्यादा फैलता हुआ दिख रहा है। And it's not a very positive thing, but I out of so many things which I do, उसमें मैरिटल कंसल्टेशन भी है। डिवोर्सेस बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। Now what happens in a big शहर when the wife is working, husband is working, both go and the शादी collapses. <coughs> They can't stay in the same house. Now whether the house was a rent, rented house or it was a house which was bought, ठीक है, मालिकाना हक था, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अब उनको एक घर में रह नहीं सकते तो दो घर चाहिए। अब भावें पति वन बी एच के में जाए, टू बी एच के में जाए, रेंट में जाए, खरीदे, चाहे बीवी रेंट पे जाए, उनकी एलिमनी हो, वो घर आधा बटे, दोनों बेच के आधा आधा खरीद लें, क्या करें वो हम पता नहीं कि तीन बी एच के बेच के दोनों वन वन बी एच के ले लें या टू बी एच के ले लें, वो हमें नहीं पता। लेकिन एक चीज़ पता है कि divorces are on the rise and बड़े शहरों में बहुत ज़्यादा। और दूसरी चीज़, सेकंड ट्रेंड, जो बेटा बहू अपने पेरेंट्स के साथ, इन लॉज के साथ नहीं रहना चाहते, अभी धीरे धीरे एक्सेप्ट होने लगा है, ये भी एक ट्रेंड है। तो जो फैमिली छः जने इकट्ठे रहते थे, अब वो फोर प्लस टू रहना चाहते हैं, थ्री प्लस टू रहना चाहते हैं या अलग होके आसपास रहना चाहते हैं। और ये ट्रेंड आगे बढ़ना ही बढ़ना है। इसमें जो एल्डरली केयर साउथ इंडिया में काफ़ी पेनिट्रेट कर गई है, अब वो नॉर्थ इंडिया में मुझे आती दिख रही है। एल्डरली केयर का मतलब है कि एक इस तरह का घर और सोसाइटी जहाँ पर एल्डरली लोग रह सकें, which is not necessary old age homes की बात नहीं हो रही कि जहाँ अबैंडन हो गए हैं, गरीब लोग रह रहे हैं, मेंटली इश्यूज़ वाले रह रहे हैं, और जो हमारी इमेज है साउथ इंडिया वाले समझदार हैं तो उनने ऑलरेडी सिक्सटीज़ में मूव इन करने लग गए हैं, अभी तक उनको कोई तकलीफ़ नहीं है, बट वो उस एरिया में अपना खुद ही घर खरीद के चले गए जहाँ पे हर तरह की फैसिलिटीज़ हैं। Because लोगों ने क्या किया, एक आधे पहाड़ों में कहीं दूर बना दिए। अब मोस्टली लोग शहर में भी रहना चाहते हैं because उनके रिश्तेदार वहाँ पे हैं, बच्चे वहाँ पे हैं, आना जाना वहाँ है, बट उनको जैसे बाथरूम की फिटिंग्स कैसी चाहिए, जैसे आप जो नी रिप्लेसमेंट सर्जरी होती है और उसके अटैच जो टॉयलेट होता है उसमें जाओ तो एक अलग तरह से सिस्टम रखा होता है उसमें हैंडल्स को पकड़ने का, ना गिरें, टाइल्स का। तो एक ये एल्डरली लिविंग का कंसेप्ट ही अलग है। इसके अंदर आपको ऐसी फैसिलिटीज़ होंगी कि अदर देन सर्जरी जो ओटी के अंदर होती है और अस्पताल में होगी, all other medical care is available there. रोज़ चक्कर नहीं काटने। See I see lot of elderly को मैं देखता हूँ जब सेवेंटीज़ में, एटीज़ में, अपना कुछ भी कराना है उसके लिए बड़ी दूर जाना पड़ता है, वहाँ लाइन में लगना पड़ता है, ठीक है, फिर वापस आना पड़ता है, और आना जाना takes a toll on time. अमीर लोग हो चुके हैं, अपर मिडिल क्लास हैं, तो वो सब फैसिलिटीज़ वहीं पे ही हैं कि तीन मिनट में गए, तीन मिनट में आ गए, वहाँ कप चाय कॉफ़ी पी, अपना बता दिया उसने, कोई दवाई बढ़ानी थी घटानी थी, डायबिटीज़ आपका हाइपरटेंशन ये वो, तो उसमें दवाई का क्या होता है, बस बीपी नाप लिया, दवाई को रीएडजस्ट कर दिया, इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे ऐसे एक हज़ार चीज़ और होती हैं, मेडिकल टेस्ट, कोई इमरजेंसी होगी, कुछ ये हो गया, तो ये वाली चीज़ भी निकल कर आएगी आगे। तो इन सब चीज़ों से Real Estate के बहुत फैक्टर्स आ चुके हैं। Real Estate कभी सस्ती क्यों नहीं हो सकती, उसके भी उस पॉडकास्ट पे था, कुछ रीजंस बताए, अच्छे रीजंस बताए, मैं उस पर और क्लैरिटी देने के लिए एक वीडियो बना दूंगा। आप मेरा एक अलग से चैनल भी है, अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया, exclusive Real Estate चैनल है मेरा, सैंगो Real Estate, तो मैं चाहता हूँ मेरे सब्सक्राइबर्स वो भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि Real Estate की exclusive बातें मैं वहीं करना चाहूँगा, because वो it is like dosa बेचना है तो डोसे के स्टॉल पे बेचो ना, वो जहाँ चना भटूरा और बाकी चीज़ें पूरी वूरी में मिक्स ना करो। तो वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, उस पर अलग से वीडियो आ जाएगा। पर Nikhil Kamath ji, the way he speaks is so ऐसे करके ना स्ट्रेट फेस के साथ, हाँ I bought this flat property because there is a nuisance in shifting. तो यार ये न्यूसेंस तो हर आदमी के लिए यार, यही तो हमारे जैसे बोलते थे सब लोग, वो जो मानते थे कहते गुरुजी बिल्कुल ठीक बोल रहे हो, ये घूमी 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 एक जगह से दूसरी, आप एक जगह में सेट हो चुके हो, आपका एनवायरनमेंट सेट हो चुका है, बच्चे का स्कूल सेट हो चुका है, I know किराया मकान मालिक आपको मान लो निकाल दे तो फिर आप कहीं और बयाना देते फिर रहे हो, पंद्रह ब्रोकरेज देते फिर रहे हो महीने की, और वो घर को सेट कर रहे हो। एक महंगी पेंटिंग आपने दीवार पे लगा दी, वो लगा नहीं सकते क्योंकि आपको घूमी घूमी करना है। फर्नीचर आप सस्ता सा मैनेज करके घूमते हो क्योंकि भाई बार बार शिफ्ट करना है। तो एक अपने घर में तो रहने का स्वाद ही अलग है। पर ये आइकन होते हैं, ट्विटर पे इनकी लाखों की फॉलोइंग्स हैं, इनके यूट्यूब पे लाखों की फॉलोइंग है, इनके लाखों में क्या करोड़ों में, करोड़ों में इनके वो हैं कस्टमर्स हैं। और जब ये बोलते हैं कि नहीं Stock Market में ऐसा है, एक वर्ड इनने और जो बोला जो उसके अंदर पॉडकास्ट के अंदर जो मैं काउंटर उसमें डालना चाहता हूँ, he said what I don't like about Real Estate is its illiquidity. Now first of all I have to ask somebody who has got thousands of crore कि तुम्हारे अगर पचास सौ दो सौ करोड़ की Real Estate है, तुम्हें किस लिए चाहिए लिक्विडिटी? सबसे पहले तो तुम्हारे को क्या वो medical emergency, medical insurance cover कर सकती है आम आदमी के लिए? किस लिए चाहिए होती है? एक, एक क्या एक आधी चीज़ हम ऐसे नहीं रख सकते जो इलिक्विड हो, या सब कुछ ही लिक्विड रखना है कि दो मिनट में कोई बेच दे <coughs> मेरे को पैसा चाहिए तो इमीडिएटली चाहिए। अरे आप एक एसेट बना लो, पैसा किस लिए चाहिए होता है कि कोई किसी के शरीर में कुछ हो जाए तो उसके लिए तो मेडिकल इंश्योरेंस है, नहीं शादी के लिए तो शादी के लिए आपको घर बेच के शादी करनी चाहिए, कब कब से समझदारी चीज़ होगी।
और अगर करनी पड़ेगी तो बिक जाएगा दस पंद्रह दिन, एक महीने, डेढ़ महीने में। इलिक्विडिटी में ऐसा क्या है कि एक डेढ़ दो महीने में चीज़ नहीं बिक सकती। अगर शेयर मार्केट बहुत लिक्विड है तो टाइमिंग भी तो उसकी ठीक नहीं रहती ना। कई बार आप जब चाहते हो कि आप एसआईपी करके चार साल तक अपने सो कॉल्ड गोल पे पहुंचे तो मार्केट बीस परसेंट करेक्ट कर गया और जो उसका म्यूचुअल फंड था उसका नया पच्चीस परसेंट गिर गया क्योंकि वो स्टॉक पच्चीस परसेंट गिरे, इंडेक्स आपका बीस परसेंट गिरा, पंद्रह परसेंट बीस परसेंट, तो आपका आप क्या करोगे? आपके रिटर्न्स कहीं मिडल टीन रिटर्न्स पंद्रह सोलह परसेंट से एफडी के रिटर्न बन गए एक करेक्शन में <coughs> चार साल में। तो ये चीज़ें इतनी सिंपल नहीं है जिस तरह बता दी जाती हैं कि ऐसे कर लो वैसे कर लो। पर आप देख लो कि अब धुरंधर धुरंधर अगर आ रहे हैं Real Estate में, real estate is something which can not be made and there is a humongous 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 demand in the country which builders are not able to complete. जो आएगी एक इतनी ज़्यादा सुनामी आएगी गांव से शहरों के अंदर माइग्रेशन की अगले दस साल में कि वो नंबर्स आर वेरी हाई. पैंत-, अगले पैंतीस परसेंट से अगर पचास परसेंट की तरफ गया अर्बनाइजेशन तो पंद्रह पर, पंद्रह percent increase is a big number in India, इक्कीस करोड़, एंड टॉप शहरों में और भी ज़्यादा होगा, तो that will make it even more expensive. And वो बिल्कुल सही बात है, खरीद नहीं पाएंगे। बार बार जब मैं बोलता हूँ खरीद नहीं पाएंगे तो लोग कहते हैं फिर बिल्डर बनाएगा किसके लिए? अरे अमीर लोग खरीदेंगे। जब मैं बोलता हूँ कि लोग नहीं खरीद पाएंगे तो ये आम आदमी है, गरीब आदमी है, जैसे कि जो टैक्सी में जाता है वो अपना गाड़ी और ड्राइवर नहीं रख सकता, तो somebody is running that taxi and making money, तो वो टैक्सी वाला पैसे कमा रहा है ना, आप नहीं खरीद सकते। तो there will be a big generation which I call Gen Z जो घर खरीद ही नहीं पाएगी। तो घर खरीदेगी नहीं तो बिल्डर बनाएंगे क्यों? अरे भैया कोई और फुफ्फे खरीदेंगे दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस घर, और तुम उन्हें देते रहोगे और वो नब्बे साल तक जिएंगे, एसेट्स पे बैठेंगे, और ये अगली जनरेशन को कुछ होगा नहीं। और जो मिलीनियल्स हैं जिनके बच्चे जेन जी हैं और नहीं खरीद पाएंगे और अभी फोर्टीज़ में हैं और वो बच्चे आठवीं दसवीं में पढ़ रहे हैं, भैया उनके लिए कहीं मर्जी खरीद लो कुछ, ज़्यादा ही इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट की मत सोचो कि रिटर्न्स बाद में कैलकुलेट कर लेना। आप अपनी ज़रूरत, जब खाना खाता है आदमी, अपने स्कूल में भेजता है, कपड़े पहनता है, गाड़ी खरीदता है, तो रिटर्न्स की नहीं सोचता, वो सोचता है कि have I covered myself. बहुत लोगों ने अपने आप को जीवन में ऐसा कवर कर रखा है जैसे कि वो हॉस्पिटल में सर्जरी से पहले गाउन देखा है आपने, ऐसा लगता है कवर कर लिया है, कुछ कवर <laughs> नहीं कर रहा होता, उसमें इज्जत ऐसा लग रहा होता है बच रही होती है, बट प्रैक्टिकली आपने देखा है, मैं एग्जाम्पल कहाँ कहाँ से लेकर आता हूँ, ठीक है, आपको ऐसा लगता है कि अरे पहनाया ही क्यों इसको, <laughs> चाहे नहीं पहनाता। ऐसे lot of people have covered themselves like this.
यार कवर योरसेल्फ नाइसली, ठीक है, not like a hospital gown, ठीक है, जो बिफोर सर्जरी, ठीक है, उसका कपड़ा सब बचा लेते हैं वो लोग, ठीक है। उसमें ऐसा नहीं कि मोटा आदमी का तो कुछ वैसे भी नहीं छिपता, पर वो पतले आदमी के साथ भी नाइंसाफ़ी है उसमें बहुत ज़्यादा, छोटा और पतले आदमी के साथ भी नाइंसाफ़ी है। तो lot of people are thinking that they are covered कि नहीं हो जाएगा हो जाएगा। अरे भैया घर ले लो बच्चे के लिए, बच्चे की पता नहीं नौकरी का तो पता नहीं क्या लगेगी, क्या करेगा आगे, शादी का क्या करे, कुछ नहीं पता आपको, पर आपको पता है उसको घर की ज़रूरत पड़ेगी तो ले लो। हम क्यों खरीदे, हमने उन्हें पढ़ा दिया लिखा दिया नौकरी कर, अरे भैया आप ही का बच्चा है। Don't waste too much money on superficial things like marriage, marriage नहीं वेडिंग, वेडिंग, ठीक है, वेडिंग पे मत खर्च करो, दोनों अपना ले लो। जिस घर में घर मिल जाए ना नए शादीशुदा कपल को अलग, वहाँ शादी टूटती नहीं है। नहीं तो सारा इन्वेस्टमेंट का सत्यानाश है, सत्तर लाख रुपए लग गया शादी में। लोग मुझसे पूछते हैं मिडिल क्लास की शादी में सत्तर लाख कहाँ लगता है, मैं बताता हूँ कैसे लगता है। लोगों को ना सुन के सत्तर लाख बहुत ज़्यादा लगता है। सत्तर लाख मतलब पैंतीस पैंतीस कर लो हस्बैंड वाइफ, मतलब लड़का लड़की वाली में, गहने कपड़े, जो आपका लहंगा, खाना, फंक्शन, मिलनी, लेना देना, घोड़ी के पैसे, बारात के पैसे, सब खा, सब चीज़ें मिला के बता रहा हूँ यार मैं। सब पचास लाख के भी शादियों का सीज़न आएगा, पचास लाख की शादी तो ऐसे दिखती भी नहीं, गेंदे के फूल लगाने पड़ते हैं, लिली के फूल में तो साठ लाख बज-, बजट हो जाता है। कोई अच्छे फूल फाल लगा लो, अच्छे रिजॉर्ट वगैरह में चले जाओ। रात की शादी में तो और खर्चा हो जाता है। ऐसा लगता है कि नहीं, अरे होता है भाई, कर रहे हैं। उसके अंदर पैसे देने वाले कौन कौन है? लड़की का बाप, लड़की का भाई भी देगा, लड़की भी कमाती अपना लगाती है, लड़के भी खर्च करते हैं, ठीक है। हनीमून दिखाने के लिए जो जाते हैं इतनी दूर, ठीक है, जो मेरे ख्याल तो जाना नहीं चाहिए क्योंकि काम वो वाले काम वहाँ करने की बजाय इंडिया में हो सकते हैं, ठीक है। बा-, घूमने बाद में चले जाना जब छिक जाओ उन सब चीज़ों से। उससे याद आया मेरा रिलेशनशिप कोर्स आ रहा है दिवाली के बाद, अगर उसके लिए करना है आप लोग को तो लाइव मस्त वाला सीखने को मिलेगा और कंसल्टेंट बन जाओगे। आर WhatsApp कर सकते हो मेरे को, मेरे नंबर पे। आर रिलेशनशिप कोर्स एंटरटेनमेंट के साथ, ज्ञान के साथ, बहुत हाई लेवल का रहेगा, बहुत मज़ा आएगा। सर्दियों में सीखने को मिलेगा, रिकॉर्डिंग्स भी मिलेंगी, तो थोड़ी मशहूरी भी कर ली मैंने, ठीक है। मेरा चैनल है, अपने आप को ही करूँगा। अब बहुत लोग आते हैं कि ये वाली कि फुक्कू एफएम कर दो, ये किताब भेज दो, भेज दो, मुझे नहीं पता, मैं तो अपने अपना ही करता हूँ, मैं किसी दूसरे ऐप का नहीं करता, अपना ही करता हूँ, ठीक है। तो please save money, buy homes, don't follow people like Nikhil Kamath. ये खुद बहुत कन्फ्यूजन है, मेहनती थे, इंटेलिजेंट थे, किस्मत वाले थे, हार्ड वर्किंग थे, पेरेंट्स का भी कुछ बढ़िया रहा होगा प्रारब्ध, तो एक लेवल पे पहुंच गए। अब ये लेवल पे पहुंच के ये तो मम्मा ट्यून कभी भी चेंज कर देंगे, तुम इनको फॉलो कर रहे थे, अब तुम कहाँ जाओगे घर खरीदने? इसने तो ऐसे ऐसे चेक काटा और आग घर आ गया, इसने जाके लोन थोड़ा लेना पड़ रहा है। Just sell my something, some shares, bye. अब तुम यहाँ इसको फॉलो कर रहे थे, तुम बेच के दिखाओ अपनी एस आई पी। भाई साहब एस आई पी कर रहे थे, वो 10 20 30 लाख डाउन पेमेंट के लेके बैठे थे, उसमें 20-30% रिटर्न आगे हो गए, अपने आप को टाइकून समझ रहे हो, वही घर खरीद लेते, लोन ले लेते, लीवरेज पे इससे ज़्यादा वेल्थ पे बैठे होते। कितनी बार ये बेसिक चीज़ अगर आप लोग समझ जाओ तो लोगों को रिटर्न्स के पीछे भागना है। मैं, मैं ये लोगों को समझा देता हूँ कई बार प्राइवेट Webinars में कि how with 10% returns in real estate you can be much richer than 15% returns in mutual fund. और नहीं 10% भी नहीं आते, 6-7 आते हैं, क्यों? रेंटल यील्ड काउंट करने भूल गए, रेंट को काउंट करना भूल गए। नहीं नहीं वो तो मेंटेनेंस भी देनी पड़ती है इसमें, हाँ तो 50% मेंटेनेंस देनी पड़ती है। नेट रेंटल यील्ड बता रहा हूँ। तो बड़े अच्छे तरह से समझाई जाती हैं चीज़ें, समझने की कोशिश करें, लाइक करें, शेयर करें, वीडियो कैसा था बताएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल की Membership Platinum Membership है, ये भी आप ट्राई कर सकते हैं, बहुत कुछ डला हुआ है इसमें एंड बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा। एंड <clears throat> चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी तक सब्सक्राइब कर लें। Thank you very much.